जीआईएस में ऐसे निवेशक भी आए हैं जिन्होंने यूपी के उन जगहों पर निवेश करने का मन बनाया है, जहां पहले इन्वेस्टमेंट को एक बड़ी चुनौती माना जाता था।
उत्तर प्रदेश में निवेश का ऐसा माहौल बना है कि उन क्षेत्रों में जहां पर कभी काफ़ी परेशानियां थी, सूखा इलाका था, लोग आत्महत्या कर रहे थे, इंडस्ट्री की कोई बात सोच नहीं सकता था, पानी के लिए लोग तरसते थे। हम बात कर रहे हैं बुंदेलखंड की। बुंदेलखंड के उस इलाके में ऐसे निवेशक सामने आए हैं, अजीत गुप्ता जी हैं, जिन्होंने हजार करोड़ रुपए का सरकार के साथ समझौते पत्र पर हस्ताक्षर किया है, एमओयू किया है, रियल एस्टेट क्षेत्र से आते हैं। अजीत जी, क्या सोच करके आपने इतना बड़ा जो है निवेश किया?
जैसे कि माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय मुख्यमंत्री जी का जो एजेंडा है कि व्यापार ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो और लोग उसके महत्व को समझ रहे हैं, इसलिए पूरे प्रदेश में एक इतना बेहतर एटमॉस्फेयर दिख रहा है कि ग्लोबली लगभग 34 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट एमओयू गवर्नमेंट का एग्रीमेंट हुआ है। तो बुंदेलखंड के लोगों को भी एक प्रेरणा हुई और मुख्यमंत्री जी का विशेष फोकस भी है, इसलिए हम हमारे रियल एस्टेट क्षेत्र में कार्य है, इसलिए हमने 1000 करोड़ का एमओयू किया है और गवर्नमेंट की बहुत सारी उसमें सुविधाएं हमको मिल रही हैं, बेहतर प्रशासनिक कोऑपरेशन मिल रहा है और निश्चित तौर पर ये बुंदेलखंड के लिए मील का पत्थर होगा। खास तौर पर डिफेंस कॉरिडोर के लिए पूरे वर्ल्ड के अंदर एक अलग ही अट्रैक्शन है। बुंदेलखंड डिफेंस कॉरिडोर जो माननीय मुख्यमंत्री जी का ड्रीम एजेंडा है, कल मैं जब यहाँ था कार्यक्रम में और आज भी, तो जो ग्लोबल इन्वेस्टर्स आए हैं उनका बहुत बड़ा फोकस है कि बुंदेलखंड जो डिफेंस कॉरिडोर है और जो उससे संबंधित अलग-अलग क्षेत्र हैं, बेहतर निश्चित तौर पर एक बहुत बड़ा, बहुत वाइड और बहुत बेहतरीन रिटर्न दिखने की संभावना नजर आ रही है। बड़ी बात है कि 34 लाख करोड़ का एमओयू साइन हुआ है। आज तक हाईएस्ट जो साइन हुआ है एमओयू गुजरात के साथ हुआ 15 लाख करोड़ का। एक हिस्ट्री है। पिछली बार 4 लाख करोड़ था, इस बार 32 लाख करोड़ है, 8 गुने का अट्रैक्शन है। कल, कल ट्विटर में भी हैश टैग नंबर 1 था पूरे इंडिया के अंदर। तो मतलब अलग ही है, लोग पागल हैं उत्तर प्रदेश के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए। बहुत गजब का प्रोत्साहन है।
जाहिर है कि उत्तर प्रदेश में जो संभावनाएं थी उसके दरवाजे बंद थे, इसलिए यहाँ न निवेशक थे न उद्यमी थे। दरवाजे खुले हैं, सरकार चाहती है तो सारे लोग यहाँ पर आ भी रहे हैं और आ ही नहीं रहे हैं बल्कि अपनी पूरी ताकत के साथ जो है वो सरकार के साथ खड़े भी दिखाई देते हैं, उत्तर प्रदेश की तस्वीर को बदलने के लिए दिखाई देते हैं। रामजी वाजपेयी के साथ आशुतोष शुक्ला, DD News lucknow.